हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे sustainability reporting. So we are basically moving towards the theory part of section E and the first topic will be your sustainability reporting. यहाँ पे आप दो चीज़ पढ़ेंगे, first one is your sustainability reporting and second one is your global reporting initiative. हम लोग पहले देखते हैं गाइस Sustainability क्या है। Sustainability is nothing but consistency. कोई भी चीज़ में सक्सेस आने के लिए ना गाइस आपके पास Sustainability का होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी काम पे कंसिस्टेंट रहना बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल देखिए, आपका CMA का जर्नी कितना साल का है? ढाई साल, 2.5 इयर्स का आप लोग का जर्नी रहता है, राइट। अभी अगर आप कंटिन्यूसली नहीं पढ़ेंगे, आपने एक दिन टेन आवर्स पढ़ लिया, अगले दिन आपने नहीं पढ़ा, फिर आपने एक दिन पढ़ा, तो क्या आप क्वालिफाई कर पाएंगे या फिर अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। सो, आपका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? कंसिस्टेंटली आप अच्छे काम करते जाइए, तभी आपको सक्सेस मिलेगा, राइट। अभी सपोज आपने एक एक्सरसाइज करना शुरू किया, आपको पतला होना है, स्लिम होना है, एक दिन आपने पाँच घंटा कर लिया, फिर आपने करना छोड़ दिया, अगले दिन आप उठ ही नहीं पाए, ड्रेन हो गया आपका बॉडी, बॉडी पेन कर रहा है, राइट। तो आप कैसे काम करेंगे? सो, इसीलिए क्या करना था आपको, आधा घंटा या एक घंटा आपको रोज करना चाहिए था, राइट। सिमिलरली कंपनी के साथ भी ऐसे ही होते हैं। अभी देखिए, कोई भी कंपनी क्यों फॉर्म होती है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी बिजनेस हम क्यों स्टार्ट करते हैं गाइस? प्रॉफिट अर्न करने के लिए हम लोग कोई भी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, राइट, टू अर्न प्रॉफिट। और जितने भी प्रॉफिट हम लोग के होते हैं, हम लोग लॉज एंड रेगुलेशन फॉलो करके क्या करते हैं, अपना financial performance PL account and balance sheet prepare करके हम लोग बताते हैं, राइट। बट अभी कंपनीज का टारगेट होता है प्रॉफिट अर्न करना एंड सर्वाइवल के लिए ज़रूरी भी है, एक कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी होता है प्रॉफिट अर्न करना सो that वो लोग सर्वाइव कर सके। बट एट व्हाट कॉस्ट, आप कौन से कॉस्ट पे प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं आपको पता भी है? बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को पता भी नहीं होता कि वो लोग प्रॉफिट अर्न करने के चक्कर पे सोसाइटी को कितना हार्म पहुंचा रहे हैं, एनवायरनमेंट को कितना हार्म पहुंचा रहे हैं, सो दैट लॉन्ग रन में वो लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। बट उनको फ़र्क नहीं पड़ता, उनको आज से मतलब है, बस भागे जा रहे हैं। They are moving towards a single way, वो लोग बस चलते जा रहे हैं, आगे पीछे कुछ भी नहीं सोच रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, अभी नेचुरल रिसोर्सेज लिमिटेड है गाइस, लिमिटेड नेचुरल रिसोर्सेज है, आप लोग एक्सट्रैक्ट करते गए, कोल एक्सट्रैक्ट करते गए, आपकी फैक्ट्री में लगाते गए लगाते गए, बट एक ना एक दिन वो ख़त्म हो जाएगा ना, उसके बाद क्या, उसके बाद क्या आपकी बिजनेस चलेगी, उसके बाद क्या आप लोग फिर से प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे, और क्या तब तक अर्थ बचेगा? आप लोग इतने एक्सट्रैक्ट करते जाएंगे, ब्लास्ट करते जाएंगे, ज़मीन अंदर से खोखला होता जाएगा, क्या आप लोग सर्वाइव कर पाएंगे? इसीलिए इंसान चला जा रहा है चांद पे, ठीक है, मंगल पे आप जाना शुरू कर दिए, वहाँ पे रहना शुरू कर देंगे कुछ सालों में, लेकिन अर्थ है, अर्थ को कैसे बचा के अर्थ में सर्वाइव करेंगे ये इंसान नहीं सोच रहा है, right. But now it's high time कि अभी जो हायर अथॉरिटीज़ हैं वो लोग सोचने लग गए हैं कि प्रॉफिट अर्न करना ज़रूरी है, बट अगर सोसाइटी और एनवायरनमेंट को बचाने के लिए प्रॉफिट थोड़ा सा कम भी हो जाए then also it is okay. हमको सोसाइटी और एनवायरनमेंट को साथ में लेके प्रॉफिट अर्न करना पड़ेगा और सर्वाइव करना पड़ेगा। So this is basically your sustainability. But what is sustainability reporting and हम लोग ये क्यों पढ़ रहे हैं? हम लोग ये इसीलिए पढ़ रहे हैं गाइस क्योंकि जितने भी कंपनीज हैं अब उनको क्या करना पड़ेगा, अपने फाइनेंशियल रिपोर्ट के साथ साथ नॉन फाइनेंशियल रिपोर्ट भी देनी पड़ेगी और उसमें से एक रिपोर्ट होगी आपकी Sustainability Reporting. जस्ट लाइक आप पीएल बैलेंस शीट बनाते हैं, अपना फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बताते हैं ना, आपकी प्रॉफिट कितनी है, एसेट कितनी है, लाइबिलिटी कितनी है, वैसे ही आप एक Sustainability रिपोर्ट बनाएंगे और उस पर अपना सोशल एंड एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस बताएंगे। मैम तो क्या ये Sustainability रिपोर्ट बनाना कंपलसरी है? जी नहीं, प्रेजेंटली अभी कंपलसरी नहीं है, अभी ये वॉलंटरी है। सेबी ने गाइडलाइन लाया था और कहा था अपने टॉप 1000 कंपनीज को अगर वो चाहे अपने फाइनेंशियल रिपोर्ट के साथ साथ Sustainability रिपोर्ट भी बना सकते हैं, बट आने वाले साल में definitely it is going to be compulsory. अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगी, मेरे पास है आर आई एल का Sustainability रिपोर्ट, मैं दिखाऊंगी वो लोग कितने ब्यूटीफुल तरीके से प्रेजेंट कर रखे हैं। हमको यहाँ पे प्रेजेंट क्या करना है वो सब चीज़ अभी हम यहाँ पे पढ़ेंगे। देखिए, to be sustainable a business needs to be profitable, without profit the organization wouldn't survive. Definitely सही सा बात है, बिना प्रॉफिट के हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। It should responsibly consider the impact on the planet of the organization's operation and strategy and ensure the fair treatment of all the people involved in the supply chain along with its own employees. क्या बोल रहा है देखिए, यहाँ पे 3P को मैंने बोल्ड किया है। प्रॉफिट अर्न करना आपके लिए ज़रूरी है, बट साथ साथ में आप प्लानेट को भी देखिए, दैट मीन्स अपने एनवायरनमेंट को देखिए एंड साथ में पीपल को देखिए, मतलब अपने सोसाइटी को भी आप देख के चलिए। प्रॉफिट, पीपल एंड प्लानेट, तीन चीज़ को बिजनेस को साथ में लेके चलना पड़ेगा टू अटेन Sustainability, और सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए बिजनेस को तीनों को लेके साथ में चलना पड़ेगा। Is it clear? So basically sustainability is based upon 3 P's. What are the 3 P's? People, planet and profit. Okay, अभी देखिए यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करूँगी, this point would be your sustainability point, ये आपका Sustainability पॉइंट है।
अगर मैं People, planet, profit तीनों को यहाँ पे ड्रॉ करूँगी, सो तीनों का जो जॉइंट पॉइंट होगा ना, तीनों जहाँ पे सेटिस्फाई करेंगे वो पॉइंट को हम लोग बोलेंगे Sustainability पॉइंट। मतलब जहाँ पे तीन चीज़ मिल जा रहा है, आपके पीपल, आपके प्लानेट और आपका प्रॉफिट। आपको प्रॉफिट भी अर्न हो रहा है, आपकी सोसाइटी भी सही से खुश है, इम्पैक्ट ज़्यादा नहीं हो रहा है और आपका एनवायरनमेंट भी सही है, वहाँ पे ही आपको सस्टेनेबल ग्रोथ मिलेगा। एक ऑर्गेनाइजेशन सस्टेन नहीं कर सकता ये तीनों चीज़ के बिना। अगर आपको सस्टेन करना है तो ओनली प्रॉफिट नहीं, आपको पीपल एंड प्लानेट अकाउंट पे भी ध्यान देना पड़ेगा। ओके, सो देखिए, Sustainability reporting is defined as an organization's practice of reporting publicly on its economic, environmental and social impact. Economic मतलब आपका प्रॉफिट कितना हो रहा है, एनवायरनमेंट मतलब आपकी सोसाइटी कैसे चल रही है, that is planet, and social impact मतलब लोगों के ऊपर आपके इम्पैक्ट क्या है। And hence its contribution positive और negative towards the goal of sustainable development. Sustainable development का जो गोल सारे ऑर्गेनाइजेशन लेके चले हैं उसके टुवर्ड्स आपके ऑर्गेनाइजेशन का कंट्रीब्यूशन क्या है, आप क्या कर रहे हैं लोगों के लिए। ठीक है, अभी प्लानट को बचाने के लिए आप क्या कर रहे हैं, आपके ऑर्गेनाइजेशन, आपकी फैक्ट्री की वजह से जो धुआँ निकल रहा है, जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है, जो ख़राब पानी निकल रहा है, आप उसको रिसाइकिल करने के लिए क्या कर रहे हैं, उसका नेगेटिव इम्पैक्ट को मिटिगेट करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपको ये रिपोर्ट पे बतानी पड़ेगी। आप लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, आप उनके लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं क्या, आप उनके लिए हॉस्पिटल खुलवा रहे हैं, एजुकेशन सिस्टम खुलवा रहे हैं, आप लोग जेंडर बेस्ड अपॉइंटमेंट दे रहे हैं क्या, आप लोग ये सब चीज़ को अवॉइड कर रहे हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें आपको बताना पड़ेगा। आप लोगों के लिए, सोसाइटी के लिए, अपने एनवायरनमेंट के लिए आप क्या काम कर रहे हैं, आपको अपने फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के साथ साथ नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को भी दिखाना पड़ेगा अपने इन्वेस्टर्स को। Through this process, an organization identifies its significant impact on the economy, the environment and society and disclose them in accordance with a globally accepted standard. अब ये globally accepted standard क्या बोल रहा है गाइस, देखिए अभी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट बनाने के लिए आपके पास फॉर्म है, कॉस्ट ऑडिट रिपोर्ट के लिए आपके पास सी आर ए फॉर्म होता है 1 2 3 4, राइट। बट Sustainability रिपोर्ट करने के लिए आपके पास there is no form, there is no particular format कि आपको इसी फॉर्मेट पे Sustainability रिपोर्ट बनानी है। बट एक स्टैंडर्ड बनाया गया, एक इनिशिएटिव लिया गया और एक पर्टिकुलर गाइडलाइंस बनाए गए कि उस गाइडलाइंस के बेसिस पे आप लोग सस्टेनेबल रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो उसको बोला जाता है global reporting initiative, GRI। यहाँ पे मैंने बताया था दो टॉपिक पढ़ेंगे, एक sustainability reporting and global reporting initiative. तो मैंने क्या बोला, Sustainable development can be defined as the development that meets the needs of the present. अभी का नीड्स आपका पूरा कर रहा है without compromising the ability of the future generation to meet their own needs. आपकी नीड्स तो पूरी हो रही है, साथ साथ में आपके फ्यूचर जनरेशन जो है उनकी नीड्स भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगी गाइस, ठीक है। ऐसा नहीं कि आज आपने सारा ख़त्म कर दिया उनके लिए कुछ बचा ही ना हो, ऐसा नहीं होगा। Sustainability डेवलपमेंट क्या बोल रहा है, आप इस तरीके से डेवलप करते जाइए, हम आपके ग्रोथ को ग्रोथ तब मानेंगे, आपके डेवलपमेंट को एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट तब मानेंगे जब आपके डेवलपमेंट से किसी और को हानि ना पहुंच रहा हो, किसी और को ज़्यादा नुकसान ना होता हो, आपकी सोसाइटी, आपकी फ्यूचर जनरेशन, आपका एनवायरनमेंट भी सेफ है आपके डेवलपमेंट के साथ, तभी आपका डेवलपमेंट एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। अदरवाइज आपका डेवलपमेंट से किसी को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है एक्सेप्ट योर फाइनेंशियल सिचुएशन। आपके फाइनेंशियल प्रॉफिट को छोड़कर आपको और कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए global reporting initiative मैंने बताया, GRI is considered as the best known framework for voluntary reporting of environmental and social performance by business organization worldwide. Voluntary क्यों बोला गया है? क्योंकि ये वॉल्यूंटरीली जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बड़े-बड़े कंपनी जो लिस्टेड नहीं है, पीएसयू वगैरह भी अभी Sustainability Reporting करना स्टार्ट कर चुके हैं। It provides the world's most used sustainability reporting standard. So GRI के ऊपर कभी-कभी आपको 2 से 3 मार्क का शॉर्ट नोट्स भी आ सकता है गाइस, आपको इसको देखना चाहिए what is GRI। So global reporting initiative क्या है? It is a, uh, best known framework है, क्या देने के लिए, एक गाइडलाइन प्रोवाइड करने के लिए for voluntary reporting of environmental and social performance by business organisation. Also it provides the world's most used sustainability reporting standard. Is it clear? Now देखिए 3 फॉर्म्स ऑफ Sustainability मैंने ऑलरेडी बता दिया 3 पीस के बारे में। सो Sustainability के 3 फॉर्म है, क्या क्या है? पीपल मतलब सोशल, प्लानेट मतलब एनवायरमेंटल एंड प्रॉफिट मतलब economical. So social, environmental and economical, there are 3 forms of sustainability. Social मतलब क्या, आप अपने एम्प्लॉयज़ और आसपास के लोगों के साथ कैसा रिलेशन मेंटेन करके रखें, उनके लिए क्या अच्छा काम कर रहे हैं वो आप बताएंगे, that is your social sustainability reporting. Maintaining mutual beneficial relationship with customer, employees and the community. Environmental क्या है? Focus on the impact of resource usage, hazardous substance waste and emission on the environment. ठीक है, आपकी कंपनी के रेगुलर एक्टिविटीज़ के वजह से कितना इम्पैक्ट आ रहा है, कितना आप रिसोर्स यूज़ कर रहे हैं, हैजर्डियस गैस आप कितना छोड़ रहे हैं, कितना वेस्ट जा रहा है, एमिशन जा रहा है, उसको मिटिगेट करने के लिए आप क्या स्टेप्स ले रहे हैं, वो चीज़ें आपको एनवायरमेंटल Sustainability रिपोर्ट में बताना पड़ेगा। एंड इकोनॉमिकल क्या है, ये तो आप ऑलरेडी बता रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे आपके बिजनेस की एफिशिएंसी क्या है, प्रोडक्टिविटी क्या है एंड प्रॉफिट क्या है। So there are basically 3 forms of sustainability.
Social, environmental and economical. Social में आप लोगों के बारे में बताएंगे, आपका रिश्ता कैसा है, आप उनके लिए क्या अच्छा काम कर रहे हैं। एनवायरमेंटल Sustainability रिपोर्ट क्या बोल रहा है गाइस, आपकी रेगुलर एक्टिविटीज़ की वजह से एनवायरनमेंट को कितने नुकसान पहुंच रहे हैं, आप लोगों की वजह से कितना वेस्टेज जा रहा है, कितना हजरियस गैस निकल रहा है, और उसको मिटिगेट करने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं, आप लोगों ने कितना पेड़ लगाया, आप लोगों ने, अ, कितना रिसाइकिल प्रोसेस किए, कितना कचरा आप लोगों ने उठाया, साफ़ किया, उसको रिसाइकिल किया, रीयूज़ किया चीज़ों को, वो सारी चीज़ें आप लोग एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट में बताएंगे। एंड इकोनॉमिकल तो ऑलरेडी आप लोग बता रहे हैं, आप लोग के बिजनेस की एफिशिएंसी क्या है, प्रोडक्टिविटी क्या है, कितने प्रॉफिट अर्न करें, यहाँ पे आप लोग इकोनॉमिकल रिपोर्ट देंगे। So basically this is your financial performance and this is your non financial performance. ये सारी चीज़ें आपको समझ आई गाइस, बट देखिए क्योंकि ये कम्प्लीटली थ्योरी है, I have tried कि मैं इसको थोड़ा सा कलरफुल कर सकूँ और थोड़ा सा इसको प्रैक्टिकल वे में बता सकूँ, सो that आप लोग को चीज़ें याद हो। बिकॉज देखिए ये सब चीज़ें एग्ज़ाम में पढ़ के जाना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इट इज़ नॉट कि आप सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करके चले गए। जब आप कोई कंपनी में काम भी करने जाएंगे, कल इंटरव्यूज़ भी देंगे ना, आपको ये सब चीज़ का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और एग्ज़ाम के लिए तो हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है। बहुत ईजी चीज़ है देखिए। सो इसीलिए अभी इसको समझने के लिए कंपनीज कैसे रिपोर्ट कर रहे हैं मैं आपको यहाँ पे अभी दिखाऊंगी, आप लोग देखिए, आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, इसका Sustainability रिपोर्ट मेरे को मिला गाइस फॉर द ईयर 2017-18 मिला, तो मैंने 17-18 का ले लिया। सो देखिए एकदम 200 पेज का यहाँ पे आपको एक, अ, बड़ा सारा दिया है। यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारा चीज़ दिया है आप लोग को यहाँ पे, about the report, corporate governance, management system, ethics, integrity and compliance, natural capital, ये सब आप पढ़ेंगे अभी इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग में पढ़ेंगे। Six type, about six types of capital, natural, human, ठीक है, ये सारा चीज़ आप लोग पढ़ेंगे। इंटेलेक्चुअल कैपिटल, मैन्युफैक्चर्ड कैपिटल, ये सब चीज़ आप लोग पढ़ेंगे अभी, मैं आप लोग को बताऊंगी। देखिए GRI कंटेंट इंडेक्स यहाँ पे दिया, इसके बेसिस पे वो लो-, उस, वो लोगों ने बनाया होगा अपना। सोशल रिलेशनशिप कैपिटल, ये सारी चीज़ें आप लोग इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग पे पढ़ेंगे। हालांकि देखिए मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे ये लोग दिए हैं आवर स्टेक होल्डर सर्किल, उनका स्टेक होल्डर का सर्किल कितना बड़ा है, बिकॉज यहाँ पे क्या है, आपके स्टेक होल्डर्स को ही सारे रिपोर्ट चाहिए, इन्वेस्टर्स को सारे रिपोर्ट चाहिए, तो उन्होंने पहले स्टेक होल्डर्स का सर्किल बता दिया, हमारे कस्ट-, उनके कस्टमर उनके स्टेक होल्डर्स हैं, लोकल कम्युनिटीज़ आसपास के जो सोसाइटी के लोग हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, सप्लायर हैं, ट्रेड यूनियंस हैं, एनजीओज हैं, इन्वेस्टर है, गवर्नमेंट है। तो वो लोग ने बोला ये सारे जो लोग हैं ना, ये स-, सब कोई हमारे, अ, स्टेक होल्डर्स हैं। फिर उन्होंने बोला कि स्टेक होल्डर्स के साथ भी देखिए हम लोग कैसे रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं। An overview of the group stakeholders is provided in the table below and a detailed discussion of the group's material matter is provided in the following pages. देखिए कस्टमर के साथ वो लोग कैसे एंगेज हैं, देखिए टेलो-, टेलीफोन के जरिए, ईमेल के जरिए कस्टमर्स मीट करते हैं, personal visit, customer satisfaction report, marketing communication, ये सारे चीज़ें वो लोग देखे हैं।
देन उनके की की प्रायोरिटीज़ क्या है, जब उनके साथ वो लोग मिले उनके की प्रायोरिटीज़ वो लोग डेवलप किए क्या है। प्राइसिंग ऑफ द प्रोडक्ट, आप प्रोडक्ट को सही प्राइस में देंगे, प्रोडक्ट हमेशा अवेलेबल रखेंगे, क्वालिटी अच्छी रखेंगे, न्यू न्यू ग्रेड डेवलप करेंगे, logistic, efficient service, grievances redressal and transparency, information on the safe use of the product, ये सारी चीज़ें वो कस्टमर्स के लिए करेंगे। फ्रीक्वेंसी क्या है, एनुअली, मंथली एंड जब भी ज़रूरत होगी वो लोग उनके साथ कांटेक्ट करते हैं। तो ये कस्टमर के लिए हो गया। वैसे ही लोकल कम्युनिटीज़ क्या वो लोग क्या ध्यान देंगे, एजुकेशन पे, हेल्थ पे, indirect economic impact, sanitation, livelihoods, other indirect economics impact, ये सारी चीज़ों पे वो लोग ध्यान देंगे। एम्प्लॉयज़ का क्या करेंगे गाइस, स्किल डेवलपमेंट करेंगे, work place satisfaction and healthy safe operation देंगे, employee engagement and involvement, career progression, ये सारी चीज़ें क्या क्या करते हैं वो लोग सारा चीज़ यहाँ पे देखे हैं। सप्लायर्स के लिए उन्होंने लिखा है, ट्रेड यूनियन के लिए उन्होंने लिखा है, एनजीओज के लिए देखो लिखा है, क्या करेंगे, सीएसआर इनिशिएटिव लेंगे, टेलीफोनिक डिस्कशन करेंगे, साइट विजिट करेंगे, क्या सपोर्ट करेंगे, medical facilities, education facilities, support for community based organisation, evaluation of effective of social progress, ये सारा चीज़ों एनजीओज के लिए करेंगे। इन्वेस्टर एंड शेयर होल्डर्स के लिए क्या करेंगे, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, सीएसआर देंगे, business growth, business strategy, future investment, transparency रखेंगे, गुड गवर्नेंस प्रैक्टिस रखेंगे, ये सारा चीज़ कर रहे हैं। गवर्नमेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी के लिए क्या करेंगे, रेगुलेटरी कंप्लायंस करेंगे, एनर्जी सिक्योरिटी को एनहांस करेंगे, कम्युनिटी इनिशिएटिव लेंगे। तो ये लोग जो सब चीज़ कर रहे हैं ना, key priorities derive out of engagement process, ये सारी चीज़ें देखिए क्या क्या चीज़ को वो इंपॉर्टेंस दे रहा है। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड क्या क्या चीज़ को इंपॉर्टेंस दे रहा है, वो सारा चीज़ वो अपने Sustainability रिपोर्ट पे लिखा है। बहुत सारा चीज़ है, अभी मैं सब चीज़ तो यहाँ पे आप लोग को नहीं दिखा पाऊंगी, but there are certain things, मतलब वो क्या क्या काम कर रहे हैं। देखो Sustainability रिपोर्ट में बेसिकली हम जो पढ़ रहे हैं क्या वो सच में होता है? जी हाँ, ये थ्योरी का कितना इंपॉर्टेंस है वो समझाने के लिए बस मैं आपको ये दिखा रही हूँ, सो दैट देखेंगे ना तो एक दिमाग में रहेगा, जब थ्योरी आएगा आप लोग लिख सकें। अभी ऐसे तो नहीं कि बुक का लाइन बाय लाइन आप लिख सकते हैं, बट अगर आपके नॉलेज में होगा तो आप लोग ये सारी चीज़ें लिख पाएंगे। फिर यहाँ पे वो लोग दिए हैं वेस्ट मैनेजमेंट, वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर कैसे काम कर रहे हैं वो उनको दिया गया है। We have undertaken conscious efforts to use resource as efficiently as possible and simultaneously work towards reducing emission and waste generated. Our company ensures that all waste is sent only to government authorized disposal agencies. Effluents generated are treated to meet the most stringent state and central regulatory requirement. तो ऐसे ही लोग पूरा अपना रिपोर्ट दे रखे हैं। Waste to value through co-processing, co-processing के थ्रू कैसे काम हो रहा है। Reduced material intensity through 100% recycled product. पूरा पूरा इतनी ब्यूटीफुली डिज़ाइन है गाइस, मैंने काफ़ी ये पढ़ा था। देन देखिए यहाँ पे लिखा है sensitising go green as a part of regular business. उनका पहला मोटिव क्या है, गो ग्रीन। सीए इंस्टीट्यूट के साइट पे, CMA के साइट पे भी लिखा रहता है ना, गो ग्रीन लिखा रहता है ना, देखिएगा कभी लिखा रहता है वहाँ पे, ये सब चीज़ देखिएगा। देखिए यहाँ पे इकोसिस्टम एंड बायोडाइवर्सिटी पे काम कर रहा है। We regularly engage in initiative such as tree plantation drives and maintenance of mangroves in coastal areas. हमेशा ये लोग क्या, अ, पेड़ पौधा जगा रहे हैं, ये सारी चीज़ों के ऊपर देखिए कितना ब्यूटीफुली वो सब किए हैं ना, मुझे बड़ा मज़ा आता है ये सब देखने में। देखिए मॉनिटरिंग एनवायरमेंटल फुटप्रिंट, कैसे वो लोग सारी चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं। देखो उनके कंपनी का ये प्लांटेशन एक्टिविटीज़ है, ये लोग यहाँ पे नीम का पेड़ लगा रहे हैं। देखिए मैं पढ़ के बता रही हूँ। At Jio, we believe in giving back to nature, and in this regard, we have started a tree plantation initiative within and near our premises. The objective behind this initiative is to reduce our carbon footprint and the ambient temperature. Carbon footprint को लोग reduce करने के लिए ये initiative लिए हैं। To achieve this objective, we have selected the neem tree. नीम का ट्री गाइज आप लोग को पता होगा, नीम के ट्री के नीचे अगर आप बैठेंगे ना तो नॉर्मल एनवायरनमेंट में जितना टेम्परेचर होगा उससे 10 से 15 डिग्री कम आपको महसूस होगा नीम के पेड़ के नीचे। It helps in keeping the surrounding cooler in summer. As per research, the temperature under a neem trees is less, uh, ten percent le-, ten degree Celsius less than the surrounding temperature during hot summer months. मैंने बताया 10 से 15 डिग्री कम टेम्परेचर रहता है। So it is a natural air purifier as it filters, uh, part, uh, particles including dust, ozone, carbon monoxide and other air pollutant. Air pollutants को भी वो, अ, क्या करता है, प्यूरिफाई करता है। इसीलिए लोग नीम का पेड़ लगाना शुरू किए हैं। तो देखिए कितना ब्यूटीफुली वो लोग अपना छोटा-छोटा चीज़ को वो लोग बता रहे हैं। फिर इन्होंने दिया है, अ, रूरल ट्रांसफॉर्मेशन कैसे कर रहे हैं, हेल्थ के लिए क्या काम कर रहे हैं, एम्बुलेंस कुछ दिए होंगे, एजुकेशन को कैसे सपोर्ट कर रहे हैं। देखिए providing quality education to 16,000 students through, uh, I four Reliance Foundation schools. ठीक है, seven, seven one three talented students were given scholarship to pursue higher studies, over 13,644 scholarship since inception. So देखिए कैसे स्टूडेंट्स के इम्प्रूवमेंट के लिए लोग काम कर रहे हैं। Then sports for development, disaster response, arts, culture and heritage. Disaster कुछ आया तो कैसे हम उनको हेल्प किए। देखो supported over 10,000 individuals from 22 flood affected villages across Assam's 11 district. So ऐसे करके ये लोग rural transformation, water security, institute building, जो भी वो लोग काम कर रहे हैं वो लोग वो सारी चीज़ों को यहाँ पे रिपोर्ट किए हैं।
सो, हम लोग थे थ्री फॉर्म्स ऑफ Sustainability पे, हम लोगों ने देख लिया social, environmental and economical sustainability. Social में हम लोग क्या बताएँ, अभी आप लोगों ने पूरा देख के आया, आप लोग सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए क्या कर रहे हैं, पढ़ाई के लिए, डेवलपमेंट के लिए, हेल्थ के लिए क्या कर रहे हैं, आप सारा चीज़ उस पर लिख सकते हैं।
एनवायरनमेंट के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं, गो ग्रीन। बेसिकली एनवायरनमेंट के लिए आप यही बोल सकते हैं कि प्रोडक्ट को रिसाइकिल करेंगे, रीयूज़ करेंगे, जितने भी वेस्टेज हैं उसको सही से रखेंगे और आप लोग गो ग्रीन, अच्छे से अच्छे पेड़ लगाएंगे, अच्छी तरीके से एनवायरनमेंट को सेव करके रखेंगे। That is only your environmental aspect and economical तो ऑलरेडी आप लोग बता रहे हैं, right. Now now the question is कि मैम ये सब चीज़ हम जो भी करेंगे, ठीक है, हमको समझ में आया हमको लॉन्ग रन पे जाना है, हमको ये सारी चीज़ें भी करनी पड़ेगी और अब जब कंपलसरी हो रही है चीज़ें तो फिर तो करना ही करना है, बट ये सब में खर्चे भी तो लगेंगे, एक्सपेंसेस भी होंगे। डेफिनेटली गाइस शॉर्ट रन में आप लोग को मे भी थोड़े से एक्सपेंसेस बियर करना पड़ सकता है, बट लॉन्ग रन में चल के ये आपको नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट तो देंगे ही देंगे, साथ साथ में आपको फाइनेंशियल बेनिफिट भी देंगे। आपके ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ को ये बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करेंगे। सो आइए देखते हैं ये कंपनीज को कैसे हेल्प करते हैं एंड क्या-क्या बेनिफिट Sustainability Reporting का है। देखिए benefits of Sustainability Reporting exam के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर टू सिक्स मार्क के थ्योरी आ सकते हैं बेनिफिट्स ऑफ Sustainability Reporting. देखिए व्हाट आर द बेनिफिट्स, दो टाइप के बेनिफिट्स हो सकते हैं, इंटरनल बेनिफिट भी होते हैं, एक्सटर्नल बेनिफिट भी होते हैं। इंटरनल बेनिफिट मतलब आपके ऑर्गेनाइजेशन को इंटरनली क्या-क्या बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगा, एंड एक्सटर्नल बेनिफिट मतलब आउटसाइड, बाहर के तरीके से आपको कौन से, अ, फ़ायदे मिलेंगे। इंटरनल बेनिफिट क्या है, देखिए increase understanding of risk and opportunities. Of course आप आपके साथ कितने रिस्क एसोसिएटेड हैं, आपके काम की वजह से क्या-क्या रिस्क इन्वॉल्व हैं to the society and to the environment and to your business in the long run. आपको सस्टेनेबल ग्रोथ नहीं मिलेगा, आपके साथ क्या-क्या रिस्क एसोसिएटेड है आपको वो जानने को मिलेगा एंड क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। स्वॉट एनालिसिस होता है ना, strength, weakness, opportunity and threat को एनालिसिस करना, इसके जरिए भी आप अपना रिस्क एंड अपॉर्चुनिटी को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। Secondly, enhance link between financial and non financial performance. Obviously profit के ऊपर आप बताते थे that will be your financial performance, and अभी आप सोसाइटी एंड एनवायरनमेंट के ऊपर बताएंगे वो आप होगा आपका नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस। अब दोनों के बीच में एक लिंक क्रिएट होगा और जब प्रॉफिट, प्लैनेट एंड पीपल तीनों को आप साथ में लेके चलेंगे तभी आपको सस्टेनेबल ग्रोथ मिलेगा। More focus on long term management strategy and policy and business plans. अभी क्या बोल रहे हैं कि शॉर्ट टर्म में मत देखिए, शॉर्ट टर्म में आपको थोड़े से एक्सपेंसेस बियर करने पड़ सकते हैं, बट अभी आपको क्या करना है, लॉन्ग टर्म पे आपको फोकस करना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म आप जितने बिजनेस स्ट्रेटेजी कर रहे हैं सब में आप Sustainability को कैसे इंटीग्रेट करके चले वो चीज़ें आपको ध्यान देना पड़ेगा। Streamlining process, reducing cost and improve efficiency. अब आप बोलेंगे मेरा रिड्यूस कॉस्ट कैसे हो रहा है, प्रेजेंटली आपका कॉस्ट रिड्यूस नहीं हो रहा है, बट जब, जब आप वेस्टेज को मिटिगेट करना शुरू कर देंगे, जब आप चीज़ों को रिसाइकिल करना शुरू करेंगे, आपके एम्प्लॉय अवेयर हो जाएंगे ना, तब एफिशिएंसी भी बढ़ेगी और ऑटोमेटिकली आपकी कॉस्ट भी रिड्यूस होगी।
Then benchmarking and assessing sustainability performance with respect to laws, norms, codes, performance standards and voluntary initiative. क्या बोल रहा है? बेंचमार्किंग मतलब क्या? स्टैंडर्डाइजेशन। आप स्टैंडर्डाइज करेंगे, किसके साथ करेंगे? Laws, norms, codes, performance standards. Industry के जो लॉ के स्टैंडर्ड्स हैं, इंडस्ट्री के जो नॉर्म्स हैं, कोड्स हैं, उसके साथ आप अपने आप को स्टैंडर्डाइज करेंगे, देखेंगे कि इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड क्या है, आपने कितना दूर अचीव किया, कितना पॉजिटिव कितना नेगेटिव, ये चीज़ें आपको करने को मिलेगा। ठीक है, so these are the internal benefits. External benefit क्या है? मोस्ट सिमिलर ही है। Mitigating negative environmental, social and governance impact. जितना भी आपके एक्टिविटीज़ के वजह से, आपके ऑपरेशन के वजह से जितना भी एनवायरनमेंट को, सोसाइटी को एंड आपके रूल्स रेगुलेशन जो भी आपने फॉलो नहीं किया, आप स्टैंडर्ड मीट नहीं कर पाए, उसके वजह से जो नेगेटिव इम्पैक्ट आए हैं उसको आप मिटिगेट कर पाएंगे with the help of sustainable report. Improving reputation and brand loyalty, अच्छा काम करेंगे तो लोग आपको अच्छा बोलेंगे, ब्रांड लॉयल्टी भी बढ़ेगी। Enhance perception on organisations value, organisations का वैल्यू क्रिएशन कैसे ज़्यादा होगा, एडिशनल एडिशन कैसे होगा, वैल्यू एडिशन, उसके लिए आप ज़्यादा सोचने लगेंगे। Okay, so these are the basically benefits, internal and external benefits. So फिर से मैं आप लोग को बता देती हूँ, रिस्क एंड अपॉर्चुनिटी को आप अंडरस्टैंड कर पाएंगे, फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के बीच पे लिंक क्रिएट करेंगे, long term management strategy policy पे ज़्यादा फोकस करेंगे, देन आप स्ट्रीमलाइन करेंगे, मतलब स्मूदन करेंगे कॉस्ट को रिड्यूस करना एंड एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने में, एंड बेंचमार्किंग करेंगे sustainability performance with respect to law, norms, codes, performance standards and voluntary initiative. External क्या है? आपके जितने भी नेगेटिव इम्पैक्ट है on environment, social and governance, उसको आप मिटिगेट करेंगे, brand, brand loyalty and reputation increase करेंगे and enhance perception on organisations value. समझ में आया? इसके बाद देखिए how corporate sustainability reporting helps companies. Companies को कैसे हेल्प करती है? Assess and manage their sustainability impact. Of course आपका इम्पैक्ट कितना है, assess and manage their sustainability impact, आपका Sustainability इम्पैक्ट कितना है एनवायरनमेंट पे, सोसाइटी पे, उसको एक्सेस करो, उसको पता करो एंड देन उसको आप मैनेज करो। Then report their contribution to sustainable development. आपने क्या क्या किया एनवायरनमेंट के लिए, सोसाइटी के लिए आपने क्या क्या किया, वो आप रिपोर्ट करेंगे। And integrate sustainability into their business strategy. Future में आप जितने भी बिजनेस प्लान्स एंड स्ट्रेटेजी बनाएंगे उसमें Sustainability को इंटीग्रेट करके बनाएंगे, Sustainability को साथ में चल के आप सारे प्लान्स बनाएंगे। ऐसे नहीं कि आपको पेपर मैन्युफैक्चर करना है तो सारे के सारे जंगल को उखाड़ के फेंक दिया, नहीं। फ्यूचर प्लान करनी है, अगर आपको तब दस हज़ार पेड़ कट करने की ज़रूरत है तो आप आज से पहले बीस हज़ार पेड़ को लगाइए, बीस हज़ार पेड़ का प्लांटेशन कीजिए, उसके बाद आप दस साल बाद दस दस हज़ार पेड़ को आप काट के अपना बिजनेस कीजिएगा। ठीक है, तो जो भी आप लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी करेंगे उस पर आप Sustainability को इंटीग्रेट कीजिए।
Identify and manage sustainability risk. Sustainability risk क्या क्या है, ओके, Sustainability के लिए क्या रिस्क है, क्या क्या रिस्क इसमें इन्वॉल्व है, उसको आपको आइडेंटिफाई करना है, उस हिसाब से आपको बिजनेस प्लान्स करना है। Then improve governance and enhance reputation. Obviously brand loyalty, reputation increase होगा एंड आपकी गवर्नेंस भी इम्प्रूव होगी। गवर्नेंस मतलब बिजनेस को कैसे बेटर तरीके से आप गवर्न कर सकते हैं, बिजनेस को कैसे बेटर तरीके से चला सकते हैं, उसमें आपकी इम्प्रूवमेंट होगी। ठीक है। So how corporate sustainability reporting helps companies, आपने क्या क्या किया, access and manage their sustainability impact, sustainability impact को एक्सेस करेंगे, देन मैनेज करेंगे, report their contribution to sustainable development and integrate sustainability into their business strategies, identify and manage sustainability risk, improve governance and enhance reputation. ठीक है, ये 6 पॉइंट है, याद रहेंगे, ये भी एग्जाम में 4 मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, सो बेसिकली Sustainability Reporting में आप लोग का इतना ही है गाइस। आप लोगों ने देखा, मैं फिर से एक शॉर्ट फॉर्म में आप लोग को बता दे रही हूँ सो दैट आप लोग को याद हो जाए Sustainability Reporting क्या है। An organization's practice of reporting publicly on its economic, environmental and social impact and hence its contribution positive or negative towards the goal of sustainable development. ये याद करना पड़ेगा, दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। ठीक है, देन ये 3 पीस पे बेस्ड है, people, planet and profit. An organization cannot sustain without people, planet and profit. Then 3 forms of sustainability, social, environmental and economical. Then इसके मीनिंग आप खुद से अभी तो लिख सकते हैं, इतना पढ़ने के बाद तो इसके मीनिंग आप खुद से लिख पाना चाहिए। देन आपके बेनिफिट्स हैं, internal benefit, external benefit. Basically देखिए, आप पूरा भी ना लिख सके तो ओवरऑल आप लिख सकते हैं। रिस्क एंड अपॉर्चुनिटी आपको, अ, आप, अ, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। फाइनेंशियल, नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के बीच में लिंक क्रिएट कर सकते हैं। Long term management strategy, business plan पे फोकस करेंगे, कॉस्ट रिड्यूस करेंगे, एफिशिएंसी इंक्रीज करेंगे। देन आप स्टैंडर्डाइज करेंगे, बेंचमार्किंग करेंगे sustainability performance with respect to law, norms, codes, performance standards and voluntary initiative. External benefit में आप लोगों ने देखा, आप मिटिगेट करेंगे आपके जितने भी negative environmental and social impact होंगे उसको आप मिटिगेट करेंगे, brand loyalty and reputation increase करेंगे and perception of organization value को आप एनहांस करेंगे। Then, uh, how corporate sustainability reporting help companies, companies को कैसे हेल्प करती है अपनी Sustainability इम्पैक्ट को जानने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए। Then contribution to sustainable development जो भी है उनका वो रिपोर्ट करेंगे। देन बिजनेस स्ट्रेटेजी पे इंटीग्रेट करेंगे Sustainability को, identify and manage sustainability risk, improve governance and enhance reputation, improve governance and enhance reputation. ठीक है, तो आई होप इसको आप दो बार पढ़ेंगे फिर आप इसको याद करेंगे। ठीक है, सो बेसिकली इस पे गाइस कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं। What is sustainability reporting, What is three P's? Three P's तो नहीं आएंगे, फॉर्म्स ऑफ Sustainability आएंगे। There are three forms of Sustainability. GRI आ सकते हैं, global reporting initiative क्या, अगर टू मार्क्स के आए तो आ सकते हैं। थ्री फॉर्म्स ऑफ Sustainability आ सकते हैं। देन इसके बेनिफिट्स आ सकते हैं, what are the benefits of sustainability reporting. अगर ये आए तो ये एट मार्क्स के भी आ सकते हैं, सिक्स के भी आ सकते हैं, इंस्टीट्यूट के मूड के ऊपर डिपेंड करता है। बेनिफिट्स ऑफ सस्टेनेबल रिपोर्टिंग ये आपको पढ़ना पड़ेगा। And how corporate sustainability reporting helps companies. आपके स्टडी मेट पे भी इतना ही दिया है। जस्ट फॉर योर कॉन्फिडेंस मैं आपको यहाँ पे स्टडी मेट फिर से दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ आए कि मैम कुछ नहीं छोड़ते हैं। जो बुक में है उसको मैंने बस एक अच्छी तरीके से यहाँ पे प्रेजेंट कर दिया सो दैट आपको बोर ना लगे, ठीक है। प्लीज़ कमेंट कीजिएगा गाइस, क्या आपको सच में बोर लगा या फिर आपको समझ में आया। देखिए ये आपका इंस्टीट्यूट का sustainable reporting and global reporting initiative, यहाँ पे भी आपको वही दिया, people planet and profit, then social sustainability, environmental and economic sustainability, then corporate sustainability reporting helps companies in का जहाँ जहाँ पे हेल्प किया वो सारी चीज़ें दिया, GRI क्या है वो दिया, and then benefit of sustainability reporting, इतना ही आपको दिया है। Then B R S R start है। So I hope now the concept is being clear. Next मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.